Hi friends, welcome to the desk Deva English spoken class. Friends, अगर आपको हमारे क्लास से कुछ सीखने को मिल रहा है, कुछ फ़ायदा हो रहा है, तो हमारे वीडियो को देखते वक्त लाइक भी कर दिया कीजिए और कमेंट भी कर दिया कीजिए। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। ठीक है friends. Friends, today I am going to teach you about the phrasal verb. हालांकि दो वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ phrasal verb के बारे में, तो आज हम phrasal verb में गो के बारे में जानेंगे। ठीक है friends, so let's start the class of the day. Friends, go go के बारे में आपने सुना होगा, go is the verb. Go मतलब जाना होता है, लेकिन गो के साथ अगर कोई प्रीपोजिशन जुड़ा होता है तो वो phrasal verb कहलाता है। किसी भी वर्ब के साथ जब प्रीपोजिशन जुड़ा होता है तो phrasal verb कहलाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज हम phrasal verb में गो को लेते हैं और उसके बारे में हम सीखेंगे सेंटेंसेस बनाते हुए। पहले हम इस पे नज़र डालते हैं कि गो में कौन कौन से वर्ड हैं जिनके साथ प्रीपोजिशन जोड़ के और क्या क्या वर्ड बना है वो देखते हैं। पहला है गो ऑन। गो ऑन का मतलब टू कंटिन्यू, उसको हम कंटिन्यू भी बोल सकते हैं, मीन्स जारी रखना। गो ऑन मतलब टू कंटिन्यू भी इंग्लिश में बोल सकते हैं हम, उसका मतलब जारी रखना होता है। ठीक है। गो अराउंड, गो अराउंड मतलब इन अफेयर, किसी अफेयर में पड़ाना। ठीक है। गो अगेंस्ट मतलब विरोध करना, किसी भी व्यक्ति या किसी भी बात का विरोध करना, उसको हम गो अगेंस्ट बोलते हैं। इसको हम इंग्लिश में टू बी कॉन्ट्रेरी भी बोल सकते हैं। Okay friends. Go through, go through का मतलब होता है टू रीड यानी पढ़ना, या गो थ्रू का मतलब होता है से से होते हुए गुजरना, ऐसा भी होता है, या पढ़ना भी होता है। ठीक है। जब हम सेंटेंस बनाएंगे तो उसमें आपको अच्छी तरह से समझ में आता जाएगा कि इसका मतलब क्या होता है और किस तरह से इसका हम इस्तेमाल करते हैं। Okay friends, so go up मतलब इंक्रीज इन प्राइस यानी कीमत बढ़ना, उसको हम गो अप भी बोलते हैं और इंक्रीज इन प्राइस भी बोलते हैं इंग्लिश में। Okay. Go ahead means to start मतलब आगे बढ़ना या शुरू करना। Okay friends. Go away, go away का मतलब इंग्लिश में हम टू डिपार्ट भी बोल सकते हैं, डिपार्ट या निकल जाना या दूर चले जाना। ठीक है। गो डाउन, गो डाउन का मतलब डिक्रीज इन the price, कीमत का घटना। तो ये सारे वर्ड्स हैं जो phrasal verb है गो के। अभी हम एक एक करके एक एक phrasal verb को लेंगे गो के साथ जो जुड़ा हुआ है प्रीपोजिशन, और एक एक करके हम सेंटेंस बनाते हुए समझेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो फर्स्ट है गो ऑन। गो ऑन जिसको हम कीप ऑन भी बोलते हैं, कीप ऑन, गो ऑन या रिमेन भी बोलते हैं। तो गो ऑन के साथ साथ जुड़ा है, इसके लिए हम गो ऑन के साथ ही हम सेंटेंस बनाएंगे। ओके फ्रेंड्स, तो हम इससे हम ऐसे सेंटेंस बना सकते हैं, please go on with your work, कृपया अपना जा, काम जारी रखें।
Please go on with your story, please अपनी कहानी जारी रखें, कृपया करके अपनी कहानी जारी रखें। ओके फ्रेंड्स, गो ऑन मतलब गो ऑन का मतलब रिमेन भी होता है और कीप ऑन भी होता है, इसलिए हम इसको ऐसा भी बना सकते हैं कि he goes on playing, वो खेलता रहता है। You go on dancing, तुम डांस करते रहते हो। ओके फ्रेंड्स, अभी नेक्स्ट है गो अराउंड। गो अराउंड मतलब किसी भी अफेयर में पड़ना, किसी के अफेयर में पड़ना, तो in a affair. Okay, Suresh is going around with her, Suresh का उसके साथ अफेयर चल रहा है। Ramila is going around with him, Ramila का उसके साथ कोई अफेयर चल रहा है, कुछ अफेयर चल रहा है। मीन्स सिर्फ हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि रमीला का उसके साथ अफेयर चल रहा है, तो Ramila is going around with him. Okay friends, अभी नेक्स्ट है go against, means to be contrary to, means विरोध करना, किसी का विरोध करना या किसी भी बात का विरोध करना या किसी भी व्यक्ति का विरोध करना, तो हम उसको गो अगेंस्ट बोलते हैं या to be contrary to भी बोलते हैं। ओके फ्रेंड्स, इसको हम सेंटेंस ऐसे बनाएंगे, you go against everything that I put forward, मैं जो भी बात रखता हूँ तुम उसका विरोध करते हो। He always go against what I say, तो मैं जो भी कहता हूँ उसका वो हमेशा विरोध करता है। ओके फ्रेंड्स, अभी नेक्स्ट है go through means to read. Go through का मतलब टू रीड भी होता है, तो इसका सेंटेंस ऐसे होगा, I have gone through this book many times, मैंने इस किताब को अनेक बार पढ़ा है। He had to go through such a trouble, उसे इतनी परेशानी झेलनी पड़ी। ओके फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट है go up means increase in price. किसी भी चीज चीज का भाव बढ़ता है, कीमत बढ़ती है, तो उसको हम इंक्रीज प्राइस भी बोलते हैं या गो अप भी बोलते हैं। तो इसका हम सेंटेंस ऐसे बनाएंगे, व्हीट्स are going on, गेहूं की कीमत बढ़ रही है, या the price of wheat is going up, या इंक्रीजिंग भी बोल सकते हैं, the price of wheat is increasing. Going up भी बोल सकते हैं, इंक्रीजिंग भी बोल सकते हैं, मीन्स गेहूं की कीमत बढ़ रही है। अभी नेक्स्ट है गो अहेड। गो अहेड का मतलब होता है टू स्टार्ट या आगे बढ़ना। ओके, जैसे हम बोलते हैं ना कि गो अहेड मतलब आगे बढ़ो या स्टार्ट करो यानी शुरू कर दो। ओके फ्रेंड्स, तो इसको हम सेंटेंस ऐसे बनाएंगे, here is the money as your demand, now you can go ahead. ये रहे पैसे जो आपने कहे थे, अब आप अपना काम शुरू कर सकते हैं या अब आप आगे बढ़ सकते हैं। Okay friends, means go ahead means आगे बढ़ना या शुरू करना ही होता है। ओके फ्रेंड्स, अभी है go away means to depart, means निकल जाना या दूर जाना। गो अवे मतलब दूर हो जाना या निकल जाना। जैसे बोलते हैं कि just go away from my life, बस मेरी ज़िंदगी से दफ़ा हो जाओ, दूर हो जाओ, ऐसा बोलते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये हो गया गो अवे। अभी लास्ट है go down means decrease in the price. Price का बढ़ना तो गो ऑन और प्राइस का घटना तो go down. Okay friends, sentence बनाते हैं। Prices of mobile are going down day by day. Mobile की कीमत दिनों दिन घटती जा रही है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये था phrasal verb go, गो के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि आपको अब समझ में आ गया होगा कि phrasal verb क्या है, वो तो आपको पता चल ही गया होगा पिछले दो वीडियो देखकर। तो phrasal verb इसी को बोलते हैं। आपको बस phrasal verb को याद करना पड़ता है, बाकी अगर याद रहेगा तो आप सेंटेंस में खुद ही उसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बेसिक और एडवांस कोर्स आता है तो आप उसको अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot and धन्यवाद।